स्वागत है आप सभी का Traders हॉटलाइन में। ये कार्यक्रम आप मेरे और कंचन के साथ देखेंगे और कोशिश करेंगे आज कंचन आपसे ज़्यादा बात करें, दर्शकों से आपके प्रश्नों के उत्तर लें। आज हमारे साथ आशीष बहती जी होंगे इस कार्यक्रम में और वो आपके सभी प्रश्नों का उत्तर देंगे। एक बार मार्केट के स्ट्रक्चर को देख लेते हैं। एज ऑफ नाउ निफ्टी इस वक्त एक लीड लेता हुआ and thanks to Nifty bank जो कि आज पूरे रंग में है। देखिए, शुक्रवार को कोलैप्स आया था because of earnings IndusInd bank, और आज जो स्ट्रेंथ आ रही है that's also because of earnings. ICICI bank के शानदार नंबर्स। हम अब सुबह सुबह के एक पॉइंट को 321 को क्रॉस करने के बाद अब चौबीस चार सौ, यकीन मानिए निफ्टी पर चौबीस चार सौ सबसे महत्वपूर्ण है। क्यों? क्योंकि ये शुक्रवार के दो बड़े कॉलाइटर्स में से सेकंड सबसे स्ट्रॉन्ग कॉलाइटर का जोन है चौबीस चार सौ। और ये कल्पना कर लीजिए कि इस वक्त बाजार जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट लेवल पे। क्यों? चौबीस चार सौ सेकंड कॉलाइटर्स का जोन, अगर ये पार होता है तो स्विंग टुवर्ड्स ऑफ 470 जहां हंड्रेड एमा प्लेस्ड है। और निफ्टी बैंक अभी अभी हल्का सा बैकफुट पे आया, बट अगर मॉर्निंग हाई या फिर अभी का हाई कटता है तो मेरे ख्याल से जिस एवरेज पे हमारी नज़र होगी वो है इक्यावन छः सौ अस्सी के आसपास, जहां पे फिफ्टी डेमा प्लेस्ड है। खैर, बातचीत करेंगे इस पे, आशीष बहती होंगे आपके प्रश्नों के उत्तर देने के लिए, बट एक बार आइए देखते हैं अब तक की सुर्खियां, हेडलाइंस। बाजार में आज बैंकिंग के दम पर शानदार पुल बैक। निफ्टी बैंक इक्यावन पाँच सौ पचास का लगाकर आया हाई। निफ्टी में उछाल करीब चौबीस चार सौ के जोन में। मिड कैप और स्मॉल कैप में भी हल्की खरीदारी।
शानदार Q2 नतीजों से आईसीआईसीआई बैंक में साढ़े तीन परसेंट से ज्यादा की तेजी, अनुमान से ज्यादा रहा मुनाफा और ब्याज से कमाई। इधर ठीक-ठाक रिजल्ट के बाद बंधन बैंक में जोरदार तेजी, शेयर आठ परसेंट उछल के बना वायदा का टॉप गेनर।
बाजार को पसंद आया दूसरी तिमाही में श्रीराम Finance के नतीजे। शेयर करीब पांच परसेंट से ऊपर ज्यादा उछला, लेकिन कोल इंडिया के रिजल्ट से बाजार निराश, तीन फीसदी फिसला शेयर।
दूसरी तिमाही में घाटे के बाद इंडिगो में तेज गिरावट, इंट्राडे में शेयर पंद्रह परसेंट तक फिसला। हालांकि निचले स्तरों से शेयर में थोड़ी सी रिकवरी।
आज पेश करेंगे तिमाही नतीजे, तिरपन परसेंट बढ़ सकता है भारती का मुनाफा। आरपू में करीब नौ परसेंट की बढ़ोतरी का अनुमान। वहीं वायदा में पीएनबी, फेडरल बैंक, बीएचएल समेत सात कंपनियां पेश करेंगे अपने तिमाही नतीजे।
स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम में। एक काम करते हैं, पहले टेक्निकल चेक लेते हैं। Ashish, good morning. Nifty Nifty bank पे बहुत संक्षेप में 10 से 20 सेकंड में आपकी प्रतिक्रिया, आपका व्यू।
जी विनीत जी, एक अच्छी रिकवरी देखने मिली है आज इंट्राडे लो से भी, बट हमें रीसलाह इन लेवल्स पे भी लॉन्ग जाने की नहीं है। अगर आज ये सस्टेन करती है रैली तो फिर शायद एक, एक लॉन्ग जाने के लिए पोजीशन बन सकती है, बट जिनके पास भी शॉर्ट है निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों में हम एग्जिट करने की सलाह दे रहे हैं। अब यहाँ पे शॉर्ट बुक करने का, अगर बैंक निफ्टी में किसी को लॉन्ग जाना है तो जरूर इन लेवल्स पे जा सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी ट्वेंटी डेमो पे खड़ा है। जो स्टॉप लॉस इसमें मेंटेन करना है वो इक्यावन हज़ार एक सौ के करीब पे एक बैंक निफ्टी में स्टॉप लॉस लगाकर लॉन्ग जा सकते हैं बावन हज़ार तक के टारगेट्स के लिए।
ओके, तो चलिए अब सीधा चलते हैं कॉलर्स के पास। सबसे पहले कॉलर हमारे साथ जुड़े हैं महाराष्ट्र से अमोल लोखंडे जी। गुड मॉर्निंग अमोल जी, क्या सवाल है आपका?
मैम हमने ग्रीव्स कॉटन खरीदा हुआ है, एक सौ अस्सी से तीन सौ बहत्तर शेयर्स खरीदे हुए हैं।
हम्म हम्म
वो एक महीने के लिए रुक सकते हैं मैम, होल्ड करें या बेचें?
जी, तो एक महीने का टाइम फ्रेम लेके चल रहे हैं अमोल जी ग्रीव्स कॉटन के अंदर। 372 शेयर्स हैं इनके पोर्टफोलियो में इस टाइम और जो खरीदारी का भाव है वो है एक सौ अस्सी, पाँच रुपए इस टाइम पे प्राइस जो है नीचे चल रहा है। आशीष सर, क्या करना चाहिए? वापस से अच्छे लेवल्स आते हुए दिखाई दे रहे हैं, 180 को पार करेगा एक महीने का टाइम फ्रेम लेके चले तो।
जी कंचन जी, आज एक अच्छी रिकवरी देखने मिल रही है स्टॉक में, दो ढाई परसेंट अप है और जिस हिसाब से उसका जो लास्ट वीक की गिरावट थी हमें लग रहा है वो अरेस्ट होती हुई देखने मिल रही है इन लेवल्स पे।
हम्म
एक बाउंस बैक हम एंटिसिपेट कर रहे हैं, अगर जो स्ट्रेंथ है वो बनेगी 178 के ऊपर अगर ये क्लोज देता है आज तो फिर इसमें एक वापस स्ट्रेंथ देखने मिल सकती है और 190 तक का भी इसमें जोन देखने मिल सकता है, तो बने रहने की सलाह रहेगी। लेकिन एक जो स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना चाहिए वो एक सौ पैंसठ का एक स्ट्रिक्ट एसएल जरूर मेंटेन करें।
जी, तो आज की क्लोजिंग काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल होगी, 178 के लेवल्स पे आपको रखना है ध्यान। मूविंग फॉरवर्ड, पानीपत से हमारे साथ जुड़े हैं पुनीत जी। नमस्कार पुनीत जी, आपको अगर मेरी आवाज़ आ रही है तो आप अपना सवाल पूछ सकते हैं।
नम, नमस्कार मैम। मैम मेरे पास 900 शेयर्स हैं इंजीनियर्स इंडिया के 203 की एवरेज पे, और अगर परमिट करे तो एक और ऐड करना चाहूँगा मैम।
हम्म ओके, 203 की बाइंग है, वो भी एवरेजिंग करके 203 पे आया है।
जी।
आशीष सर, आज तो ठीक ठाक तेज़ी दिखाई दे रही है इंजीनियर्स के अंदर, लेकिन पिछले एक हफ्ते या पिछले छः महीने की भी बात करी जाए तो कॉन्टिन्यूसली एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। करीबन 26% का यहाँ पे हमें नेगेटिव देखने को मिल रहा है ट्रेंड। क्या करना चाहिए? 203 की एवरेजिंग की गई है, क्या और कर सकते हैं इन लेवल्स पे एवरेजिंग?
Kanchan ji, one way fall देखा हमने इसमें मिड जुलाई से, जहां 300 का जो जोन था वहां से स्टॉक स्लाइड होकर ऑलमोस्ट 40% के करीब ऊपर से गिर चुका है। और हमें लग रहा है कि पीएसयूज में थोड़ा और, और स्पेसिफिकली कैपिटल गुड्स रिलेटेड जो स्टॉक्स है उनमें ज़्यादा और यहाँ से प्रेशर माउंट होता हुआ देखने मिल सकता है। तो एवरेजिंग करने की सलाह नहीं रहेगी, ये जो पोजीशन है इसमें ये बने रहे। जो स्टॉप लॉस इन्हें मेंटेन करना चाहिए वो 170 का, और एक बार अगर ये स्टॉक इनके भाव पर आता है तो वहां पे एग्जिट करने की सलाह रहेगी।
जी, तो खरीदारी के भाव पे एग्जिट कर सकते हैं। पुनीत जी, एक सवाल और है आपका, राइट?
जी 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 ma'am. Ma'am S D V N है मेरे पास seven hundred, one twenty five की एवरेज पे।
जी,
S G right right
S J V N, एक बार खरीदारी का फिर से प्राइस बताना सर।
one twenty five, one twenty five.
125, 125 के भाव पे खरीदारी की गई है। यहाँ पे भी अभी इस टाइम पे शेयर देखें तो करीबन बीस रुपए नीचे चल रहा है ये इस टाइम पे भी। क्या करना चाहिए बहेती सर? एस जे वी एन के शेयर हैं, क्योंकि इसका भी अगर पिछले छः महीने का चार्ट देखें तो शेयर कहीं ना कहीं कंसोलिडेट होके डाउन ट्रेंड में ही बना हुआ है। यहाँ पे भी इक्कीस बाईस परसेंट का एक नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिला है पिछले एक साल में।
जी, मोस्ट ऑफ द पीएसयूज में एक वन वे रैली देखा था हमने 2023 और 2022 के मिड से, और हमें लग रहा है कि 2024 जो है वो एक प्रेशर में रहेगा पीएसयूज के लिए।
हम्म
uh, जो इनमें रिकवरी देखने मिलेगी वो शायद प्रॉब्ली 2025 के ऑनवर्ड्स ही इनमें अब रिकवरी देखने मिल सकती है, जो कि इन्हें वापस नए हाइज देखने मिलेंगे। यहाँ पर हमें लग रहा है कि एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखे वन हंड्रेड एंड वन हंड्रेड का एग्जैक्टली, अगर उसके नीचे जाता है तो उसमें से एग्जिट करने की सलाह है। जी
जी, तो ये थी राय एस जे वी एन पे। मूविंग फॉरवर्ड, कानपुर से हमारे साथ जुड़े हैं संतोष सिंह जी। गुड मॉर्निंग संतोष जी, क्या सवाल है आपका?
Good morning ma'am.
Good morning sir, अपना सवाल पूछिए।
मैडम मेरे पास जी एंटरटेनमेंट के 500 शेयर हैं एक सौ छब्बीस रुपये सैंतालीस पैसे के हिसाब से।
हम्म जी
तो ये भी बताइए इसमें क्या कर सकते हैं हम, ऐड करना है या इसको होल्ड करें?
सर, टाइम फ्रेम क्या लेके चल रहे हैं आप?
टाइम फ्रेम सिक्स मंथ का है।
छः महीने का है, ठीक है। बहेती सर, पिछले एक, एक साल में हम देखें तो काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में भी ये काउंटर बना हुआ है, जिसके चलते एक शार्प डाउनफॉल देखने को मिला है। आधा हो गया है शेयर, जो उसका हाई था वो था करीबन तीन सौ रुपये के आसपास, वहाँ से आधा होता हुआ दिखाई दिया है। लेकिन जो खरीदारी का भाव है वो निचले स्तर पर ही है, एक सौ छब्बीस। क्या कर सकते हैं?
जी कंचन जी, जब से इनकी डील कॉल ऑफ हुई है ऑलमोस्ट मिड जनवरी से, वहां से हमने देखा ये स्टॉक कंटिन्यूअसली प्रेशर में रहा और कोई भी पुल बैक आ रहा है तो उसमें एक सेलिंग प्रेशर इसमें इंटैक्ट बना हुआ है। इनके भाव जो है काफ़ी क्लोज है, जो अभी का प्राइस चल रहा है एक सौ पच्चीस छब्बीस, हमें लग रहा है कोई पुल बैक मिलता है और उनके भाव पर ये स्टॉक आता है तो उसमें से एग्जिट करने की सलाह है। इन लेवल्स पे लॉन्ग भी नहीं हम सजेस्ट कर रहे। एक सौ अठारह का स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करें स्टॉक में और भाव पे आते ही एग्जिट करें उस पर।
ओके, तो ये थी राय जी एंटरटेनमेंट पर। मूविंग फॉरवर्ड हमारे साथ नागपुर से जुड़े हैं महावीर जी। महावीर जी गुड मॉर्निंग, क्या सवाल है आपका?
मॉर्निंग मैम। मैम मेरे पास गोकुल एग्रो के शेयर थे, थ्री थर्टी सिक्स की बाइंग है और क्वांटिटी है दो सौ पंद्रह शेयर्स।
हम्म हम्म
तो उसे कैसा होल्ड करना चाहिए या सेल आउट करना चाहिए अभी? लॉस आ रहा है।
सर एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहूँगी, जब आपने यहाँ पे खरीदारी की थी तो आपने अपने पर्सनल फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ली थी या आप अपने अपने आप ही आपने चार्ट को देख के खरीदारी की थी?
नहीं, अपने अपने आप ही चार्ट को देख।
क्योंकि आपने बावन हफ्ते के हाई पे यहाँ पे खरीदारी कर ली है। बहेती जी आप ही बताइए कि क्या करना चाहिए।
जी मैम।
तीन सौ छत्तीस रुपए की खरीदारी का भाव है, दो सौ पंद्रह शेयर्स हैं।
जी, ऑलमोस्ट इनकी जो भाव है वो काफ़ी, मतलब जैसे आपने भी बताया कि एग्जैक्ट मतलब हाईएस्ट पॉइंट पे इन्होंने जाकर पोजीशन ऐड की है और स्टॉक काफ़ी एक mid cap small cap category का है, तीन साढ़े तीन हज़ार करोड़ की मार्केट कैप की है। तो यहाँ पे हमने हम यूजुअली देखा है कि जब अगर प्रॉफिट टेकिंग आती है तो बहुत सीवियर आ जा सक आ सकती है। स्टॉक काफ़ी स्ट्रेस्ड आउट है अपने टू हंड्रेड एमा से, टू हंड्रेड एमा भी वन हंड्रेड एंड सेवेंटी टू पे प्लेस्ड है, तो थोड़ा सा यहाँ पे जो कंफर्ट जोन है वो कम है। यहाँ पर हमें लग रहा है कि 240 का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के रखे, अगर उसमें उसके नीचे जाता है तो इस पोजीशन में से एग्जिट करने की सलाह रहेगी।
जी तो ये थी राय गोकुल एग्रो पे। मूविंग फॉरवर्ड अहमदाबाद से हमारे साथ जुड़े हैं अरविंद जी। गुड मॉर्निंग अरविंद जी, क्या सवाल है आपका?
गुड मॉर्निंग मैम, मेरे पास गोदावरी पावर के पाँच हज़ार शेयर है, बाइंग प्राइस है दो सौ चौदह और हुडको के एक हज़ार शेयर है, तीन सौ बावन बाइंग प्राइस है। लॉन्ग टाइम मैं रुक सकता हूँ, व्यू बताइए।
जी शुरुआत करते हैं गोदावरी पार से। बहेती जी दो सौ चौदह रुपये की इनकी खरीदारी का भाव है और पाँच हज़ार शेयर्स हैं। ये भी करीब करीब अपने ऑल टाइम हाई दो सौ चवालीस का इसने बावन हफ्ते का हाई बनाया है, दो सौ चौदह की खरीद है और इस टाइम जो काउंटर है वो ट्रेड कर रहा है एक सौ सत्तर में, तो ये भी यहाँ से चालीस पैंतालीस रुपये नीचे ट्रेड कर रहा है। क्या करना चाहिए? लेकिन ये है कि नज़रिया इनका लंबे समय का है।
जी, एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया था इसका 180 का, वो इसने आज तोड़ते हुए देखने मिला और बट लोअर लेवल पे 160 पे आज खुला, वहां से एक पुल बैक जरूर देखने मिल रहा है। इसमें हमें लग रहा है कि इसमें जो बने रहने की सलाह रही कि 160 का एक स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन करे इस पोजीशन में।
जी अरविंद जी, मैं एक बार आपसे वापस से हुडको का बाइंग प्राइस पूछना चाहूंगी, क्या लेवल था खरीदारी का? तीन सौ
Three five two
three five two. Sir आपने तो ऑल टाइम हाई पे खरीदारी की है हुडको के अंदर।
one thousand share. जी जी मैम।
जी आशीष सर, सेम केस जैसे कि हमने गोकुल एग्रो में देखा था, ऑल टाइम हाई पे खरीदारी की गई है, 353 का इसने बावन हफ्ते का हाई लगाया और इस टाइम पे 196 पे ट्रेड कर रहा है, आधा ऑलरेडी शेयर हो गया है। वापस से क्या लगता है एक पुल बैक आता हुआ दिखाई देगा?
कंचन जी, इनके थ्रू मैं काफ़ी लार्जर ऑडियंस से एक, एक सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर वो मोमेंटम चेज कर रहे हैं, ये सारे जो हाई बीटा काउंटर्स है मोमेंटम चेज कर रहे हैं, और जैसे कि काफ़ी कॉलर्स ने आज मतलब ऑलमोस्ट 52 वीक हाई के पास में ही स्टॉक्स एक्यूमुलेट किए हैं। हमें लग रहा है अगर आप मोमेंटम चेज कर रहे हैं जरूर कर रहे हैं, लेकिन एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस जरूर रखिए। आप देखिए तीन सौ पचास का स्टॉक ऑलमोस्ट दो सौ के नीचे स्लिप हो चुका है, तो एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रख के जरूर मोमेंटम चेज करें, क्योंकि ये सारे स्टॉक्स जो है वो काफी स्ट्रेस्ड आउट है। हुडको की अगर मैं बात करूं तो ऑलमोस्ट 2023 में ही ये स्टॉक चालीस रुपए के पे चल रहा था, वहां से ऑलमोस्ट सेवन टाइम्स बढ़ा है। तो ऐसे अगर स्टॉक्स है तो मोमेंटम में स्टॉप लॉस जरूर ही इनको बचा सकता है। अब इन्हें जो स्टॉप लॉस मेंटेन करना चाहिए एक सौ अस्सी के करीब का एक एसएल मेंटेन करे, अगर उसके नीचे जाता है तो एक सपोर्ट एरिया जो है एम सपोर्ट एरिया वो टूटता हुआ देखने मिलेगा, तो वहां पे एग्जिट करने की।
हम्म।
बता दें कि मनी कंट्रोल पर दिए गए विचार Experts के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को मनी कंट्रोल की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।